आज मैं बना रही हूँ ब्रेड कटलेट, जिसके लिए मैंने यहाँ पर छः सात ब्रेड लिया है। ब्राउन वाली लेयर को काट कर साइड कर देंगे और जो बीच वाली हिस्सा है उसको हम यूज करेंगे। तो मैंने यहाँ पर चार पांच ब्रेड को एक साथ में कट कर रही हूँ। आप चाहे तो एक एक ब्रेड को भी काट सकते हैं। ब्राउन वाली लेयर को साइड कर देते हैं, इससे दूसरी रेसिपी भी बनाई जा सकती है। और ये बीच वाली ब्रेड को एक बड़ा सा बाउल में छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। आप चाहें तो इसे मिक्सी ग्राइंडर में डालकर दरदरा सा ग्राइंड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो उबले आलू को मैश करके लिया है। एक बारीक कटी प्याज और शिमला मिर्च लिया है। कुछ बारीक कटी गाजर लिया है मैंने। बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटी चम्मच लहसुन का पेस्ट, बारीक कटी धनिया पत्ती ली है मैंने। और यहाँ पर मैंने कुछ मसाले डाली है। आधा चम्मच मिर्च पाउडर डाली है और आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच Chaat masala ली है, आधी छोटी चम्मच अमचूर पाउडर। अगर अमचूर पाउडर नहीं डालना चाहते हैं तो इसकी जगह आधा छोटा चम्मच नींबू का रस डाल सकते हैं। और स्वाद अनुसार नमक डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे जैसे आप मिक्स करते जाएंगे ये एक बाइंडिंग फॉर्म में आना शुरू हो जाएंगे। अब ये अच्छे से बाइंडिंग हो जा रहे हैं और अब आप इसका कटलेट बना सकते हैं। इस तरह से थोड़ा थोड़ा हिस्सा लेकर बाइंड करते जाना है और ब्रेड क्रम्स में कोट करके रखते जाना है। ब्रेड क्रम्स मैंने पहले से बना करके रखा था। अगर आपको ब्रेड क्रम्स बनाना है तो ब्रेड को ब्राउन वाली लेयर के साथ छोटे छोटे टुकड़ों में उसे तोड़कर मिक्सी ग्राइंडर में डालकर उसे ग्राइंड कर लें और फिर गरम पैन में डालकर उसे हल्का रोस्ट कर लें। इस तरह से आप ब्रेड क्रम्स बना करके तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पैन में तेल डालकर पहले से गर्म होने के लिए रखा था। अब एक एक ब्रेड क्रम्स को तेल के अंदर डाल देंगे और क्रिस्पी या ब्राउन होने तक तलेंगे। तो यहाँ पर फ्लेम को ज़्यादा हाई नहीं रखेंगे, मीडियम फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे। जब एक तरफ से हल्का ब्राउन लेयर आ जाएगा हम इसे पलटी करेंगे। दूसरे तरफ से भी ब्राउन लेयर आने के बाद हम इसे वापस पलटी करेंगे। इन्हें फ्राई करने में हमें जल्दबाजी नहीं करना होगा, वरना ये अंदर से कच्चा भी रह सकते हैं। तो इस बात को ध्यान में रखकर हमें पाँच से छः मिनट तक फ्राई करना है। और पाँच से छः मिनट बाद आप देखेंगे कि ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं और अंदर से भी एकदम क्रिस्पी हो गए हैं। तो इस स्टेज पर कटलेट को तेल से निकाल लेंगे। तो आप अपने हाथों से इस तरह से बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी कटलेट घर पर बना करके तैयार कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी लगते हैं। आपको ये कटलेट की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, आज के वीडियो कैसी लगी ये भी मुझे ज़रूर बताएं।